Aamir khan और taapseepannu की फिल्में boycott हो गई। रिलीज होने के बाद फिल्में डिजास्टर हुई, कुछ कमाई नहीं हुई। बावजूद इसके मुसीबतों ने इन दोनों स्टार्स का पीछा नहीं छोड़ा है। इनकी फिल्में डिजास्टर होने के बावजूद एक और मुसीबत में पड़ती नजर आ रही है और ये मुसीबत लीगल मुसीबत है। laal singh chaddha और taapseepannu की शाबाश मीठू पर अब कोर्ट में एक पीआईएल फाइल हुई है। कहा जा रहा है कि इन फिल्मों में जो विकलांग लोग हैं उनका मजाक बनाया गया है। एक संस्था है डॉक्टर्स विद डिसेबिलिटीज, इस संस्था के सह-स्थापक ने ये शिकायत की है। उनका कहना है कि उनकी संस्था विकलांग लोगों के लिए काम करती है और aamir khan की फिल्म laal singh chaddha और taapseepannu की फिल्म शाबाश मीठू में विकलांग लोगों का मजाक बनाकर रखा है। इस संस्था ने न सिर्फ फिल्म के मेकर्स से इस पूरे मामले पर जवाब मांगा है, बल्कि सीबीएफसी जिन्होंने इन फिल्मों को पास किया है उनसे भी जवाब मांगा है और इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्ट मिनिस्ट्री से भी जवाब मांगा है। तो boycott होने के बावजूद इन फिल्मों की मुसीबतें खत्म नहीं हो रही है। जिस तरह से एक के बाद एक फिल्में boycott हो रही है, जिस तरह से फिल्मों को लेकर Case फाइल हो रहे हैं, उनके खिलाफ अदालतों में शिकायतें हो रही है, आपको क्या लगता है कि क्या फिल्में अब ही ऐसी कंट्रोवर्शियल बनने लगी है या फिर लोगों का ध्यान अब फिल्मों को सिर्फ और सिर्फ boycott करने पर लगा है, इसीलिए वो हर कोशिश कर रहे हैं फिल्मों को उलझाने की? आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।